जप करते करते ध्यान में उतर आए। तो इसका तरीका बताया गया है। तरीका क्या है? मनः संघर्णम शौचम मौनम मंत्रार्थ चिंतनम अव्यग्रत्वम अनिर्वेदो जप संपत्ति हेतवः। तो अब इसे ध्यान से सुन लीजिए। कहते हैं सबसे पहले तो किसी भी जाप में मंत्र जाप करने बैठे हैं तो उसमें सबसे पहली कोशिश होनी चाहिए मन को निग्रह करें। बिखरे हुए मन की वृत्तियों को एक जगह जोड़ें। मन भटकता है ना, दौड़ रहा है इधर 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 इधर, एक ही जगह ले आए। एक जगह लाने का मतलब है कि आप जब अपने आप को समझाते हैं, मैं उस दाता दीन दयाल परमात्मा की शरण में हूं जो सब पर दया करता है और सबके कष्टों का निवारण करता है, राजाओं का भी राजा है, उससे बड़ा महाराजा कौन होगा। अब उसका नाम जपने लगा हूं। उसकी निकटता पाने के लिए उस प्यारे का नाम मेरी जिह्वा पर आए और रस घुल जाए मेरे हृदय में, तो उस समय फिर आप नाम उच्चारण शुरू करें। ओम हरि ओम श्री राम श्री राम बोलते बोलते आपके अंदर शांति महसूस हो। मन टिके, टिकाना मतलब सब जगह से एक जगह ले आइए, प्रेम भर लें मन में, और जिसके प्रति मन टिका रहे हैं उस प्यारे परमात्मा का नाम बोलते बोलते कहिए कि प्रभु मैं जानता हूं तुझसे बड़ी शक्ति दुनिया में कोई नहीं, तुझसे बड़ा दाता कोई नहीं, तुझसे बढ़कर संकट मोचक भी कोई नहीं है, सारे दुख दूर करने वाला तू ही है, मैं तेरी शरण में हूं और तेरे इस नाम का सहारा लेकर राम बोलें, कृष्ण बोलें, गोविंद बोलें, वाहे Guru बोलें, आप Shiv कहकर बोलें, ओम कहें, हरि ओम कहें, नारायण कहकर पुकारें, जगदम्बा के रूप में पुकारें, शक्ति एक ही है, नाम अलग-अलग हैं। आप उसको इस रूप में ध्यान करते हुए, जाप करते करते ध्यान की तरफ जाएं, खो जाएं उसमें। तो सबसे पहली बात कहिए कि आपका मन बिखरी हुई वृत्ति भगवान में जोड़ना शुरू करो। दूसरी बात कही है शौचम, पवित्रता लाओ।
स्थान पवित्र, आसन पवित्र, वस्त्र पवित्र, नहा धो करके आप बैठिए, मन में सुंदर भाव लाइए, मन में जैसे फूल खिल गए हों, पवित्र पुष्प खिल गए हों, जैसे सर्दियों की सुबह सुबह की ताजी धूप आ गई हो, या जैसे सुगंधित हवा गर्मियों में ठंडक देती हुई बहने लगी हो और आपके अंदर ताजगी हो गई हो। ऐसे खिले हुए भगवान का मन परमात्मा में जोड़कर खिले हुए मन से जैसे फूल खिल गए हो, अंदर खुशी आ गई हो, ऐसे ताजगी लेकर पवित्रता के साथ भगवान के आसन पर बैठो। जल्दी जल्दी बेचैनी में जाकर के जैसे आप बैठते हैं तो उस समय आप बाहर खड़े रह जाते हैं, भले ही मंदिर में बैठे हुए हों। शांत भाव से बैठकर देखिए, ऐसा लगेगा जैसे उसका हाथ आपके सिर पर आया। और फिर तीसरी बात कही है मौनम, बस फिर चुप हो जाओ, मौन हो जाओ। मौन होने का मतलब हुआ विचार जो चल रहे थे, खुद को कहो मौन मौन मौन, खामोश खामोशी, शांति। अपने आप को मौन करते जाओ, एक चुप्पी में चले जाओ कि चुप हो गए आप, बिल्कुल खामोश, कुछ भी आवाज नहीं, कोई ध्वनि नहीं, कोई विचार नहीं, एकदम मौन। जैसे मौन में उतरे, अब कहते हैं इतनी स्थिति लाते ही मंत्रार्थ चिंतनम, जिस मंत्र को जपने लगे हो उसका एक बार अर्थ मन में ले आओ, मीनिंग ले आओ मन में। अगर राम कहा है तो कण कण में रमने वाले राम का ध्यान करना, और जिसका नाम जपने से आराम मिलता है, जो विश्राम देता है, जो शांति देता है, मैं उस प्यारे प्रभु का नाम जप रहा हूं। और अगर आप कहते हैं ओम नमः शिवाय, तो जो नाम हित करे, भला करे, कल्याण करे, दुख हर ले, वो नाम है Shiv, मैं उसे प्रणाम कर रहा हूं, उसकी शरण में हूं। तो ऐसा भाव लेकर मंत्र के अर्थ को ध्यान लेकर के ये समझ में आना चाहिए कि जप क्या रहे हो, ये है क्या चीज। और फिर कहते हैं अव्यग्रत्वम, बेचैनी हटाओ। ये जो आप बेचैन होकर बैठे होते हैं तो खुद को कहो शांत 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 होते जाओ। जैसे जैसे शांत होते चले जाएंगे, अनिर्वेदो, और जो कहीं खुजली हो रही, कहीं दर्द हो रहा, कहीं कुछ हो रहा, अपने आप को ऐसा सहज ढीला करके आप शांत होकर बैठें, आदत बना लें एक आसन पर बैठने की, 20 मिनट पहले अभ्यास करो, फिर उसको 40 तक लेकर जाओ। उसके बाद में कहा कि मंत्र की शक्ति को पहचानो। मननात त्रायते यस्मात् तस्मात् मंत्र प्रकीर्तित, जपात सिद्धिर जपात सिद्धिर जपात सिद्धिर न संशय। जिस मंत्र को आप जपते हैं तो उसका मतलब समझ लें कि मंत्र वह है जिसका चिंतन मनन करने से वो हमारा त्राण करता है, हमारी रक्षा करता है, हमें दुखों से बचाता है, और जिसका जप करते करते हमें सिद्धि मिलती है और सिद्धि मिलते ही हमारा कल्याण होता है। वही तो है मंत्र। और मंत्र का ढंग क्या करना है? आदो ध्यानम ततो मंत्रम। पहले ध्यान करो, जैसे ध्यान हटने लग जाए मंत्र जाप शुरू कर दो। मंत्र जाप करते करते फिर ध्यान में चले जाओ, और ध्यान में जाने के बाद अगर आपका ध्यान फिर हट रहा है तो फिर अंदर ही अंदर मन मन में भगवान का नाम चलने देना। ध्यान मंत्र समायुक्त शीघ्रम सिद्ध्यति साधक। मंत्र और ध्यान दोनों का मेल बैठा करके आप ध्यान की गहराई में उतर जाओ तो कहते हैं बस इससे सिद्धि मिलेगी। इसलिए कहते हैं नाम नाम बिन ना रहे। सुनो सयाने लोग, ये नाम जपना कितनी बड़ी चीज है, इतनी बड़ी चीज है कि नाम आप जपें तो वो आपका नाम रखेगा दुनिया में, आपका नाम दुनिया में जिंदा रहेगा, दुनिया में आपको याद किया जाएगा। नाम नाम बिन ना रहे। अगर तुम चाहते हो दुनिया में तुम्हारा नाम रहे, तुम्हें याद किया जाए, तो उसे याद करो जिसके याद करने के बाद तुम्हारी याद दुनिया में बचेगी, रहेगी। तो नाम नाम बिन ना रहे। सुनो सयाने लोग, मेरा सुत जायो नहीं और शिष्य न मुंडियो कोय। मीरा ने कोई शिष्य नहीं बनाया और कोई उसकी संतान नहीं थी, लेकिन नाम जपा बस भगवान का। और उससे क्या हुआ कि दुनिया 500 साल हो गए। आप जरा सोच कर देखिए, 500 साल के बाद भी आदमी तो 20, 25, 30, 40 साल के बाद में उसका नाम खत्म हो जाता है, लेकिन मीरा तो सबके हृदय में उसका नाम है और उसके द्वारा गाए गए bhajan, उसके लिखे हुए bhajan, उन्हें बोल बोल कर लोग भगवान के चरणों की तरफ जाते हैं। इसलिए सब कोई कोशिश करो कि भगवान का नाम हमारी जिह्वा पर आए। और तरीका क्या है?
दयाबाई और सहजोबाई अद्भुत महिलाएं थी। साधना की तो दयाबाई ने लिखा कि साधना करनी है, नाम जपना, बिन रसना बिन माला कर अंतर सिमरन होए। पहले तो माला हाथ में लो और जिह्वा से नाम जपो, लेकिन आगे चलते चलते स्थिति बदल जानी चाहिए। आगे स्थिति ऐसी आ जाए ना तो माला हाथ में है और ना जीभ से शब्द निकल रहे हैं, अंतर सिमरन होए, अंदर अंदर सिमरन चल रहा है। बिन माला बिन रसना, माला है नहीं, बिन रसना बिन माला कर अंतर सिमरन होए, दया दया गुरुदेव की बिरला बूझे कोई। ये गुरु की दया होती है जब किसी के अंदर, तब उसके अंदर ये स्थिति बनती है कि बैठा आंखें बंद करके और अंदर अंदर नाम चल रहा है। नाम सिमरन करते करते फिर कल्याण होता। और दूसरा कार्य क्या करना होता है, प्रत्येक व्यक्ति को इधर सिमरन करे और उधर सेवा करे, क्योंकि जितने भी लोग हैं दुनिया में, अच्छे लोग हैं, वो दो कार्य जरूर करते हैं। एक तो खुद नाम सिमरेंगे और परमात्मा का नाम सिमरें, जपें और जपाओ, खुद भी जपो और दूसरों को भी जपाओ। गुरु नानक देव की परंपरा में यही तो संदेश है, नाम जपो और नाम जपाओ। तो नाम जपिए, राम सिंधु घन सज्जन धीरा, चंदन तरु हरि संत समीरा। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने जो कहा है ना कि राम क्या है, सिंधु समुद्र है, घन सज्जन धीरा। सज्जन लोग, संत लोग, महान पुरुष लोग, भक्त लोग, अच्छे लोग क्या हैं, वो बादल की तरह होते हैं। समुद्र से जल लेंगे और जाकर के दुनिया में बरसाएंगे। परमात्मा से जुड़ेंगे और परमात्मा की सुगंध लेकर दुनिया में फैलाएंगे। परमात्मा का रस लेकर, परमात्मा का जल लेकर दुनिया में उस जल को बौछार करते हैं। हरियाली उसी से तो आती है। वो चंदन है अगर परमात्मा, तो ये लोग क्या करते हैं, संत समीरा वो ऐसे हवा बन जाते हैं जो चंदन को छूकर दुनिया को सुगंध दे रही है। अपने अंदर नाम सिमरते सिमरते खुशबू लाइए और फिर अपने कर्मों से नाम जपें और नाम जपाएं, सेवा करें और सेवा करने वाले लोगों को साथ जोड़ते चले जाएं।
अच्छे लोग अच्छे लोगों को साथ जोड़ें और एक सुंदर वातावरण बनाएं। और सबसे ज्यादा जरूरी चीज है कि सबको थोड़ा-थोड़ा भगवान का ध्यान करने की, योग करने की भी आदत होनी चाहिए, क्योंकि कोई भी नाम सिमरेंगे तो ध्यान तक जरूर जाना है। कहा गया ना, भव तप्तेन तप्तानाम योगम परम साधनम। इस दुनिया के जितने भी लोग संसार में तप्त हो रहे हैं, जल रहे हैं, दुखी हो रहे हैं, उन सब के लिए अगर कोई शांति का रास्ता है तो केवल मात्र योगम परम साधनम, ध्यान योग ही परम साधन है। इसलिए सबकी कोशिश होनी चाहिए भगवान के चरणों में मन को टिकाएं। जैसे जैसे मन टिकेगा कल्याण होगा। और चिंताएं भगवान को दे दें। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने जो ये कहा ना कि प्रारब्ध पहले रचा पीछे रचा शरीर, तुलसी चिंता क्यों करें भजले श्री रघुवीर। जब तू दुनिया में आया तो तेरे आने के साथ ही तेरी किस्मत पहले लिख दी गई, फिर तुम्हें शरीर दिया गया। तो किस्मत तो दी लिखी गई है ना, तो वो मिलेगा, तुम्हारा लिखा हुआ तुम्हारा भाग्य तुम्हें मिलेगा, तो तुम्हें तुम्हारा भाग्य कोई छीन नहीं सकता। इसलिए चिंता छोड़ो और अपने प्यारे ईश्वर का नाम जपते जपते उसकी शरण में जाओ और इधर उधर अपने आप को भटकने मत दो। भटकोगे तो दुखी होगे। हाँ, एक बात जरूर ध्यान में रख लीजिए कि जिन लोगों ने अपना कल्याण करना है तो उन लोगों को सबसे पहले जो आपको नाम जपाए, नाम आपकी जिह्वा पर बैठाए, हृदय में जो परमात्मा का ज्ञान उत्पन्न करे और जो आपको स्थिरता लाने के साथ साथ आशीष देकर आपके अंदर की जन्मों की सोई हुई भक्ति को जगाए, वो है सदगुरु। तो अपने सदगुरु के प्रति श्रद्धा जरूर रखो। आसान बात नहीं है कि आप अगर दीक्षित हुए हैं, सत्संग सुनने बैठे हैं, सत्संग की तरफ आए हैं, तो ये आपके पुण्यों का प्रभाव है, आपके पितरों का प्रभाव है। शिष्य की श्रद्धा और गुरु का अनुग्रह, ये दोनों का मिलन हो जाए, मतलब शिष्य की श्रद्धा और गुरु की कृपा दोनों मिल जाएं, और जैसे ये दोनों मिल जाते हैं तो कहते हैं फिर एक नई चीज प्रकट होती है हृदय में व्यक्ति के, परमात्मा की चमक पैदा होती है, वो झलक दिखाना शुरू कर देता है। इसलिए कुछ भी हो जाए अपने गुरु के प्रति अगाध श्रद्धा रख करके उसकी तरफ चल करके देखिए, कितना कमाल होता है। साधारण से साधारण आदमी के अंदर भी क्या-क्या चीजें जुड़ जाती हैं, इसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। इसलिए सबको कुछ चीजें जरूर ध्यान रखनी चाहिए कि जो प्रेम वाले लोग हैं उनकी कोशिश क्या होगी। भक्ति आगे जीवन में, गुरु की कृपा साथ जुड़ गई, अब इनका व्यवहार दुनिया में अलग हो जाएगा। किसी सुखी इंसान के सुख की जब परीक्षा होती है तो उसकी नम्रता की परीक्षा होती है, क्योंकि सुख के बीच आकर बैठ जाता है अहंकार। और जब आदमी सुख के बीच में अपनी नम्रता बनाए रखता है तो आशीष मिलता है भगवान का। और दुख में इंसान के धैर्य की परीक्षा होती है। अगर धैर्य बनाया हुआ है, बेचैन होकर, घबराकर, डरकर, दुखी होकर व्यक्ति गर्दन अपनी नीचे झुकाकर निराश नहीं होता, धैर्य बनाए रखता है, तो कहते हैं तब कृपा होती है भगवान की। और जब दोनों चीजें सुख में नम्रता अपनाएं और दुख में धैर्य अपनाएं, जब दोनों चीजों में कोई पास होने लग जाता है, भगवान फिर उसके दुर्भाग्य को भी सौभाग्य में बदलने लग जाता है। इसलिए आप भक्त हो, लेकिन इस बात की पूरी कोशिश कीजिए कि मेरी भक्ति में चार चांद लग जाएं, मेरे गुरु की कृपा मेरे साथ जुड़ जाए। और जब आप गुरु के हो जाएं तो ध्यान रख लीजिए, फिर कोई आपको कहीं भी किसी भी रूप में ये नहीं लगेगा कि मैं कहीं अकेला, निराश या हताश हूं। सारी चीजें आपकी जिंदगी में दुख देने वाली हटने लगेंगी, दूर होने लगेंगी, क्योंकि एक रक्षा कवच आपके साथ बन जाता है। हिमालय के उत्तुंग शिखरों ने मनुष्यों को बहुत कुछ दिया है और विशेष रूप से देवभूमि हिमाचल, जो फलों के लिए, फूलों के लिए और वहाँ के बहुत प्यारे लोगों के लिए प्रसिद्ध भूमि है। हिमाचल के मनाली वाले व्यास नदी के तट पर आप सबको साधना धाम आश्रम में हम लोग आमंत्रित करते हैं चांद्रायण के लिए। चांद्रायण तप वह तप है जिसके द्वारा हम अपने अनेक तरह के पाप पंक को धोने के लिए, अपने चित्त को निर्मल करने के लिए और अपना भावी जीवन उत्कृष्ट बनाने के लिए हमें अवसर मिलता है। एक तरह से जैसे कायाकल्प होता है, ऐसे ही मानसिक रूप से अपने चित्त को फिर से एक नया बनाने के लिए जो सबसे उत्तम तप कहा गया है उसे चांद्रायण तप कहा गया है। धौलाधार पहाड़ियों के मध्य व्यास नदी के तट पर प्रकृति के उस सुंदर सुरम्य वातावरण में तप करने का सुंदर अवसर है हम सभी के लिए। 22 मई से लेकर के 6 जून 2021 तक के लिए ये सुंदर अवसर है। इसमें आप लोग पधार सकते हैं, इसका लाभ ले सकते हैं। दूसरा मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ, जो पाँच दिवस के लिए ही साधना करने के लिए आना चाहते हैं तो इस बार साधना बहुत ही अलग तरह की साधना हो रही है, जिसमें कुंडलिनी जागरण से लेकर के समस्त चक्रों के जागरण की विधि सिखाने के साथ साथ में हम अपने सौभाग्य चक्र को किस तरह से जागृत कर सकते हैं और अपने दसवें द्वार तक अपनी चेतना को कैसे पहुंचा सकते हैं, जिससे जन्म भी सुधरे और मरण भी सुधरे। तो यह चक्र साधना, कुंडलिनी शक्ति के जागरण की साधना और सौभाग्य प्राप्ति के लिए सौभाग्य ध्यान का सुंदर अवसर होगा, जिसके लिए पाँच-पाँच दिन के ये कैंप चलेंगे। मैं आमंत्रित करता हूँ आप सभी को कि आप आइए और इसमें भाग लीजिए।